यूट्यूब के लेटेस्ट वीडियोज, ब्रेकआउट स्टॉक्स और जो कुछ भी मैं यहाँ शेयर नहीं कर पा रहा हूँ, साथ साथ stockmarket के लेटेस्ट न्यूज के लिए टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। साथ ही साथ आप टेलीग्राम पे Stocks Bazaar ओरिजिनल सर्च करें और इस तरह का कुछ आइकन दिखेगा, उसे ज्वाइन कर लें।
नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Stocks Bazaar में। इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बेहतरीन शेयर जो कि काफी बेहतरीन है, काफी सॉलिड फंडामेंटल्स में वाले हैं और इसमें आप तेजी देखने मिला है। देखिए दोस्तों, ये शेयर काफी दिनों से अंडर परफॉर्म था, लेकिन जैसा कि मैंने पहले भी बताया था ये स्टॉक्स काफी बेहतरीन है और आने वाले समय में निश्चित रूप से ये जबरदस्त रैली, जबरदस्त तेजी दिखा सकता है। यहाँ पर बात करें तो ये जो स्टॉक्स है वो है GMM Pfaudler। ये काफी बेहतरीन stock, current market cap 7000 crore का है और बात करें डिविडेंड का 0.14% का डिविडेंड यील्ड है और बात करें return on equity, return on capital employed 15% से ज्यादा है और प्रमोटर्स होल्डिंग 55% है, कोई भी शेयर प्लेज नहीं है। डेट इक्विटी 1.55 है, मतलब कंपनी के ऊपर डेट थोड़ा सा ज्यादा है लेकिन 2 से मतलब डेट टू इक्विटी जो है 2 से कम है। अब यहाँ पर देखिए इसका जो टोटल डेट है 633 करोड़ है, जबकि रिजर्व जो है 404 करोड़ है, तो थोड़ा सा यहाँ पर रिजर्व कम है, डेट ज्यादा है। नेट एनुअल प्रॉफिट की बात करें 56.8 करोड़ का है और यहाँ पर प्रॉफिट और सेल्स ग्रोथ की बात करें तो देखिए यहाँ 2010 में सेल्स 194 करोड़ का, जहां से लगातार बढ़ा और 2021 में हो गया 1000 करोड़ का। और नेट प्रॉफिट देखिए मात्र यहाँ पर 12 करोड़ का था 2011 में, जो कि लगातार बढ़ा और बढ़ करके यहाँ पर 73 करोड़ हो चुका है। इस पैरामीटर्स पे भी इंक्रीज हुआ है, ग्रोथ देखने मिला है कंपनी में। और शेयर कैपिटल की बात करें मात्र 3 करोड़ का है और कंपनी का जो रिजर्व है लगातार इंक्रीज हुआ है और देखिए यहाँ पर 404 करोड़ का रिजर्व हो चुका है। और जो यहाँ पर बोरोविंग है वो कंपनी का इसी ईयर में, मतलब जो 2021 फाइनेंशियल ईयर है, इसी फाइनेंशियल ईयर में यहाँ पर इंक्रीज हुआ है बोरोविंग। तो हर पैरामीटर्स पे ये कंपनी देखिए काफी बेहतरीन कर रही है। अब बात करें कैश फ्लो का, कैश फ्लो जो है कंपनी का ऑपरेटिंग एक्टिविटी से वो लगातार इंक्रीज हुआ है और लगातार पॉजिटिव भी रहा है। अब बात करें इन्वेस्टर का, तो इन्वेस्टर सेक्शन में जाते हैं तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर जो यहीं पर दिक्कत है, यहाँ पर प्रमोटर्स अपना स्टेक सेल किया था, तो इसमें कई सारे प्रमोटर्स थे, एक प्रमोटर्स ने यहाँ पर स्टेक सेल किया और यहाँ पर देख सकते हैं यही प्रमोटर के स्टेक सेल के कारण इस स्टॉक में काफी ज्यादा अंडर परफॉर्मेंस देखा गया था और ये स्टॉक जो है 7000 से क्रैश होकर के 3500 पे आ गया था और वहां पर प्रमोटर्स स्टेक के कारण ये स्टॉक में जबरदस्त गिरावट देखने मिला। अब देखिए कंपनी करती क्या है, लीडिंग सप्लायर है ग्लास लाइन इक्विपमेंट का और लीडिंग सप्लायर है process equipment to be pharmaceutical और केमिकल इंडस्ट्री। फार्मास्यूटिकल और केमिकल इंडस्ट्री जैसा कि दोनों इंडस्ट्री काफी बेहतरीन है और इस सेक्टर में कंपनी जो है फार्मास्यूटिकल और केमिकल सेक्टर में ग्लास लाइन इक्विपमेंट जो है वो सप्लाई करती है। तो काफी बेहतरीन कंपनी का बिजनेस है और काफी बेहतरीन कंपनी कर भी रही है। और यहाँ पर टेक्निकल चार्ट पे यह स्टॉक्स काफी दिनों से अंडर परफॉर्म था, यहाँ पर देख सकते हैं अब यहाँ पर जान वापस आया है। ये देख सकते हैं यहाँ पर जबरदस्त तेजी आज देखने मिला है। और अगर यहाँ से ये स्टॉक ऊपर निकलता है जो कि है 4887 रुपीज, इसके ऊपर सस्टेन कर जाता है तो फिर जो अगला टारगेट होगा वो होगा 5434 का। और 5435 से ऊपर निकलता है तो फिर 7000 इसका नेक्स्ट टारगेट होगा। तो यहाँ पर मतलब इसमें गजब तेजी पहली बार देखने मिला। यहाँ पर जो स्टॉक है वो पिछले मई से ही काफी ज्यादा गिरावट था। ये जो पिछला मई है इसी में काफी ज्यादा वहां से अंडर परफॉर्म देखने मिला था, वहां से पहली बार यहाँ पर जान वापस आता हुआ देखने मिल रहा है। तो ऐसे ही बेहतरीन स्टॉक्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर कीजिएगा और ये बेहतरीन स्टॉक्स अपने पोर्टफोलियो में जरूर ऐड कीजिएगा। अगर ये तेजी यहाँ से देखने मिलता है, जो भी मैंने लेवल बताया उस लेवल को याद रखिएगा, वो सारे लेवल क्रॉस करते जाता है, निश्चित रूप से तेजी देखने मिलेगा। साथ ही साथ ये भी याद रखना है, इस कंपनी के ऊपर थोड़ा सा डेट इंक्रीज हुआ है तो आगे कंपनी का डेट जो है रिड्यूस होता है तो तेजी आपको जबरदस्त देखने मिलेगा। अगर डेट बढ़ता है तो ये एक कंसर्न हो सकता है कि हम स्टॉक में एग्जिट भी कर सकते हैं। तो हमेशा कंसर्स रहना है और चार्ट पे स्टॉक्स को फॉलो करते रहना, किस तरह से बिहेवियर है चार्ट पे स्टॉक्स के प्राइस का और कंपनी का फंडामेंटल्स में कोई भी परमानेंट मतलब दिक्कत आता है तो आपको एग्जिट कर देना है। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।